स्वतंत्रता दिवस पर आज हम सब लोग अपने घरों पर तिरंगा लहरा रहे हैं, हर जगह तिरंगा लहराता दिख रहा है। पर तिरंगे को लहराने के लिए केवल कुछ दिन नहीं है, हम हमेशा अपने हृदय के अंदर उस तिरंगे की भावना को धारण करें। ये तिरंगा हर समय, हर क्षण, हर पल हमारे घर पर, हमारे मन पर हमेशा छाया रहे। इस तिरंगे की भाव की भंगिमा को देखते हुए, लहराते हुए इस भाव को देखकर मुझे तीन बात, कुछ एक पंक्ति याद आती है। इस तिरंगे के तीन रंग हैं, एक केसरिया है, एक श्वेत है, एक हरा है, उस पर एक चक्र है। पहला रंग है केसरिया जो बलिदानों की जान रे, श्वेत रंग व अशोक चक्र वो विश्व शांति के नाम रे, और तीजा रंग है हरा हरा जो मोहब्बत का पैगाम रे, मेरा रंग दे रे रंगरेज ये चोला तीन रंग का। ये आज जो हम तिरंगा जिसका हम प्रारूप देखते हैं, केसरिया, श्वेत, हरा और बीच में चक्र, ये हम लोगों को जब भारत स्वतंत्र हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो 15 अगस्त के दिन यह हमारी अस्मिता का यह पहचान, हमारी शान तिरंगा लहराया गया। पर इस तिरंगे के पहले कई प्रारूप बदले। इस प्रारूप को बनाया वेंकैया पिंगला जी ने। इस पर पहले चरखा था, फिर बाद में उस पर चक्र बना, जो आज हम सब लोग लहराते हैं। पर हम नहीं भूलें मैडम भीकाजी कामा को। जब भारत अपनी आज़ादी की लड़ाई को लड़ रहा था तो विदेशों में रहते हुए भारत का प्रतिनिधित्व करती थी मैडम भीकाजी कामा, और जगह-जगह उन्होंने एक भारत का प्रतीक एक झंडा बनाया था बनाया था और उसको फैला फहराती थी। और साथ में हम ये भी नहीं भूलें कि भारत की आज़ादी का जो प्रथम ध्वजारोहण था वो नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने अंडमान में किया था। आज भी वो जगह है। इसलिए तिरंगा हमेशा लहरते रहे। सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था कि जब तक एक भी भारतीय के तन में प्राण है, ये झंडा झंडा कभी नीचे ना होना पाए, ये पताका, ये ध्वज कभी नीचे ना होने पाए। इसलिए आज हम सब लोगों का कर्तव्य बनता है ये तिरंगा लहराता रहे, इसके प्रति हमारा आदर भाव बना रहे। हम भी आने वाली पीढ़ी को ये तिरंगा उनकी शान का उनकी शान का, उनके स्वाभिमान का प्रतीक बना के जाएं। इसलिए ये तिरंगे की यात्रा को, इस स्वतंत्रता दिवस पर लहराते हुए तिरंगे को हम सबका प्रणाम है। यही भारत की शान है। वंदे मातरम, जय हिंद।
ਬਾਬਾ ਯਾਮੀਨ ਬੰਗਾਲੀ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲਿਸਟ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਅਦਭੁਤ ਸ਼ਕਤੀ ਚਮਤਕਾਰ ਵੇਖੋ। ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ 'ਚ ਬੈਠੇ ਸਾਨੂੰ WhatsApp ਤੇ ਵੀ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਘਰ ਬੈਠੇ 11 ਮਿੰਟਾਂ 'ਚ 101% ਦੀ ਗਰੰਟੀ ਨਾਲ ਸਮਾਧਾਨ। ਵਸ਼ੀਕਰਨ ਅਤੇ ਮੁੱਠਕਰਨੀ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਵਾਅਦਾ। ਨੌਕਰੀ, ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ, ਕਾਰੋਬਾਰ 'ਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ, ਘਰ 'ਚ ਝਗੜਾ, ਬਰਕਤ, ਔਲਾਦ ਕਹਿਣੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੋਣਾ, ਕੋਰਟ ਕੇਸ, ਤਲਾਕ, ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਡਿਸਪਿਊਟ, ਗੁਪਤ ਰੋਗ, ਪੁਰਾਣਾ ਦਰਦ, ਪਤੀ ਪਤਨੀ ਚ ਅਣਬਣ, ਜਾਦੂ ਟੋਣਾ, ਮਨਮੋਹਣੀ ਵਸ਼ੀਕਰਨ ਕਰਵਾਉਣਾ ਜਾਂ ਤੁੜਵਾਉਣਾ, ਸੌਤਨ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤੋਂ ਛੁਟਕਾਰਾ ਸਦਾ ਲਈ, ਰੁੱਸੇ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣਾ, ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ। ਬਾਬਾ ਯਾਮੀਨ ਬੰਗਾਲੀ 96435 03221।